रूस यूक्रेन जंग को रोकने के लिए पूरी दुनिया इस वक्त मिलकर काम करना चाहती है, लेकिन क्या ये रूस के बिना संभव है? विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने भारत के पक्ष को पूरी दुनिया के सामने रखा। विदेश मंत्री ने कहा कि बिना रूस के इस युद्ध को समाप्त करने का विचार भी करना व्यर्थ है। बिना रूस के बातचीत संभव नहीं हो पाएगी और इसलिए अब एक बार फिर भारत ने इस बात को जोर देकर कहा कि रूस यूक्रेन के बीच का जो युद्ध है उसे रोकना जरूरी और इसके लिए रूस से बातचीत करना भी आवश्यक है। लेकिन इन सब में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि भारत ने इस बार ये चर्चा चीन के साथ की। नमस्कार, वंदे भारत, Bharat tak देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सांची त्यागी। NSA Ajit Doval सेंट पीटर्सबर्ग में ब्रिक्स की मीटिंग का हिस्सा थे। उस मीटिंग का जिसमें तमाम देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एक साथ बैठकर आगे की कूटनीति पर चर्चा कर रहे थे। ब्रिक्स देशों की मिलकर की गई इस बैठक में आगे आने वाले संघर्षों और एक दूसरे के प्रति प्रतिबद्धताओं को जारी करना था। लेकिन सबसे जरूरी बात यहां पर यह है कि ब्रिक्स देशों के सदस्य देशों में जिक्र करें तो चीन और भारत आमने सामने थे और चर्चा हो रही थी रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर। दरअसल NSA Ajit Doval ने रूस में ब्रिक्स देशों के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों के साथ बैठक में आतंकवाद और डिजिटल क्षेत्र में चुनौतियों के प्रभावी ढंग से निपटने को लेकर मिलकर काम करने का आह्वान किया। चीन के साथ भारत के रिश्ते सामान्य दौर तक पहुंच सके, इसकी झलक इस बैठक में भी दिखाई पड़ी। डोभाल ने चीन के विदेश मंत्री वांग यी से संक्षेप में बातचीत की। डोभाल और वोंग को ब्रिक्स सम्मेलन के इतर द्विपक्षीय बैठक में हिस्सा लेना था और इसी दौरान ब्रिक्स, जो कि रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका के मेल से बना एक समूह है, उसका हिस्सा बनते हुए कई जरूरी मुद्दों पर चर्चा हुई। राष्ट्रीय सलाहकार के सम्मेलन में डोभाल ने बहुपक्षवाद में सुधार का आह्वान किया और कहा कि मौजूदा ढांचा अब आधुनिक खतरों और साझा चिंताओं के संवेदनशील मुद्दों से निपटने में सक्षम नहीं है। यही कारण है कि उन्होंने बदलावों की मांग की और मिलकर काम करने की प्रतिबद्धता जाहिर की। लेकिन यह सबसे जरूरी था रूस और यूक्रेन को लेकर भारत और चीन के बीच बातचीत। भारत बहुत प्रमुखता के साथ रूस यूक्रेन युद्ध का जिक्र करता हुआ नजर आया। भारत ये पहले ही कह चुका है कि रूस यूक्रेन को लेकर युद्ध किसी भी परेशानी का समाधान नहीं हो सकता और ये पिछले दो सालों से भारत कह रहा है। फिर चाहे वो इजराइल और गाजा के बीच में छिड़ी जंग हो या फिर रूस यूक्रेन के बीच में, जंग कभी समाधान नहीं निकाल सकती। ये बात प्रधानमंत्री मोदी कह चुके हैं, विदेश मंत्री जयशंकर कह चुके हैं।
NSA Ajit Doval भी कह रहे हैं और अब इसे कूटनीतिक स्तर से सुलझाया जा सके, इसे लेकर चर्चाएं जोरों पर हैं। लेकिन उम्मीद भारत और चीन से की जा रही है। चीन और भारत दोनों ही रूस के सबसे पक्के दोस्त कहे जाते हैं। पश्चिमी देशों को इस बात को लेकर लगातार डर था कि चीन और भारत की मदद से रूस पर लग रहे प्रतिबंधों का प्रभाव बहुत कम हो रहा है। वैश्विक स्तर पर पश्चिमी देशों की तरफ से यही कोशिश की गई कि भारत भी रूस से सामान खरीदना बंद कर दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। भारत लगातार सस्ते दामों में कच्चा तेल खरीदता रहा, हथियार भी खरीदता रहा। वहीं रूस भी भारत से कलपुर्जों को लेकर डील करता रहा और कई अन्य चीजों का एक्सपोर्ट लगातार भारत से रूस में होता रहा। इस बात की चिंता अब भी पश्चिमी देशों को है कि अगर रूस और भारत के बीच लेन देन इतने बड़े स्तर पर होगा तो नुकसान पश्चिमी देशों की उस कार्रवाई पर होगा जो रूस पर जारी है। नतीजन अब इस समय पश्चिमी देश बैकवर्ड पोजीशन में आ चुके हैं और किसी तरह इस जंग को सुलझाना चाहते हैं, जिसके लिए वो भारत की तरफ देख रहे हैं। भारत भूमिका निभाने के लिए तैयार है, लेकिन vladimir putin के बिना नहीं, ये बात विदेश मंत्री जयशंकर कह चुके हैं। और अब इसी रूस यूक्रेन और इस युद्ध को समाप्त करने को लेकर लगातार मंथन का दौर तेज है। वैश्विक स्तर पर कई देश मिलकर आ रहे हैं, आमने सामने बैठ रहे हैं, बैठकर चिंता कर इसका हल निकालने की कोशिश कर रहे हैं, जैसा कि NSA Ajit Doval और चीन के विदेश मंत्री वांग यी भी कर रहे हैं। आपको क्या लगता है इस रिपोर्ट को लेकर कमेंट करके जरूर बताएं। जय हिंद।